हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? स्वागत है आप लोगों का फिर से मेरे एक नए वीडियो में। आज मैं आप लोगों को बताऊंगा गाइस कि Redmi 12C phone को आप लोग कैसे Restart कर सकते हो विदाउट power button को क्लिक किए। अगर आपके फ़ोन में जो है ये power button ख़राब हो गया गाइस, तो आप लोग अपने फ़ोन को Restart कैसे करोगे, तो आज के वीडियो में मैं ही बताऊंगा आप लोगों को। इसलिए वीडियो को लास्ट तक देखिए और अगर वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। तो चलिए गाइस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले आप लोगों को सेटिंग्स में जाना है गाइस। सेटिंग्स में जाने के बाद यहाँ पर आप लोगों को नीचे स्क्रॉल डाउन कर लेना है। नीचे एक ऑप्शन देखने को मिला है गाइस एडिशनल सेटिंग्स का, देख सकते हैं एडिशनल सेटिंग लिखा हुआ है, तो इस पर हम क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पर एक ऑप्शन है गाइस एक्सेसिबिलिटी का, तो एक्सेसिबिलिटी का ऑप्शन पे हम क्लिक कर देंगे। उसके बाद देख सकते हैं गाइस यहाँ पर जो सेकेंड वाला ऑप्शन है एक्सेसिबिलिटी मेनू लिखा हुआ है, तो इसमें हम क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद देख सकते हैं यहाँ पर फिर से एक ऑप्शन आ गया है एक्सेसिबिलिटी मेनू शॉर्टकट। तो ये ऑप्शन जो है मेरे फ़ोन में पहले से ही ऑन है गाइस, तो इसको मैं पहले ऑफ कर देता हूँ और आपके फ़ोन में भी ये पहले से ऑफ ही होगा। तो इसको ऑन करना होगा। ऑन करने के लिए हम इस पर क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद नीचे अलाउ का ऑप्शन आएगा, अलाउ पे क्लिक कर देंगे। उसके बाद ओके का ऑप्शन आएगा गाइस, तो आप लोग सिंपली इस ओके के ऑप्शन पे क्लिक कर दो। तो देख सकते हैं यहाँ पर मेरा जो ये ऑप्शन है ऑन हो गया है, तो अभी हम सीधा बैक कर देंगे। ठीक है, ऑप्शन को तो ऑन कर दिया, उसको यूज़ कैसे करेंगे गाइस? यूज़ करने के लिए देख सकते हैं पावर हमारा जो नेविगेशन बटन होते हैं बैक बटन, उसके साइड में एक नया करके बटन ऐड हो गया, इस पर हम क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद पावर का ऑप्शन आएगा, पावर पे क्लिक कर देंगे और यहाँ पर देख सकते हैं Restart, यहाँ पर से आप लोग अपने फ़ोन को Restart कर सकते हो। ठीक है, तो ऐसे करके जो है आप लोग अपने Redmi 12C phone को Restart कर सकते हो विदाउट power button को यूज़ किए। तो कैसा लगा आप लोगों को ये वीडियो? अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। मिलते हैं कल एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।